Manish Sisodia इस पूरे कांड में इन्वॉल्व हैं, खूब पैसा, सरकारी पैसा चुराया है, कॉन्ट्रैक्टर्स से दलाली खाई है और बहुत सारे कॉन्ट्रैक्टर, नौ लोग गिरफ्तार भी हुए हैं, पकड़े भी गए हैं और वो भी लोग ऐसे ही बहाने लगा रहे हैं कि किसी की पत्नी बीमार है, किसी की माँ बीमार है। तो ये जो kejriwal साहब है, इनकी नौटंकी अब ये पकड़ी गई है, कानून के शिकंजे में बहुत अच्छे तरह से आए हैं और इन्होंने जितने भी घपले किए थे वो सब पकड़े जा रहे हैं। Sisodia साहब ने एक्साइज पॉलिसी को टेम्पर करके, बदल के और ठेकेदारों से दलाली खाई, शराब के ठेकेदारी में हाथ काला किया और ऊपर से दिखाते रहे कि हम एजुकेशन में सुधार कर रहे हैं। अरे क्या सुधार किया आपने? कहीं कोई सुधार दिखाई नहीं दे रहा, कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा। दिल्ली में जो जो आपने प्रॉमिस किए थे वो सब प्रॉमिस आपके झूठे निकल चुके हैं, आपकी कलई खुल चुकी है और दिल्ली की जनता और साथ साथ जो कानूनी कार्रवाई हो रही है उसमें आपको जवाब देना बहुत ही भारी पड़ेगा। और इस तरह से आप अगर करते रहे तो वो दिन दूर नहीं कि मुख्यमंत्री साहब भी तिहाड़ में अपनी कैबिनेट चलाएंगे। इनके दो मंत्री, तीन मंत्री पहले से ही अंदर हैं, इनको भी अंदर रहना पड़ेगा। उस छल को बचाने के लिए ऐसी बातें ये झूठी बोल रहे हैं और कुछ नहीं है। बंगले की कैटेगरी है वो उनके इंटाइटलमेंट से ज़्यादा बड़ा बंगला उनको दे दिया गया। वो एक राज्यसभा के सांसद ही हैं और उनको बड़ा बंगला नहीं दिया जा सकता। जो बाकी राज्यसभा के सांसदों के लिए बंगला प्रिस्क्राइब्ड है वही उनको मिलना चाहिए था। इन्होंने ये घपला करके उनको बड़ा बंगला दे दिया। तो अब शो कॉज दिया गया है और शो कॉज में कार्रवाई करके इनको वहाँ से हटाकर दूसरा बंगला अलॉट कर दिया जाएगा और कहा जाएगा कि आप जाओ और ये आप देख लेना। अभी ये प्रेडिक्ट कोई भी कर सकता है कि ये उस पर भी खूब बवाल मचाएंगे, ये कहेंगे कि हमारे राघव चड्ढा ने फला फला काम किया इसलिए Modi जी उनको फंसा रहे हैं, केंद्र सरकार फंसा रही है या हटा रही है या प्रताड़ित कर रही है। ऐसे नाटक ये करेंगे जो कि ये पहले भी मनीष Sisodia के केस में, सत्येंद्र जैन के केस में करते रहे हैं, करते आ रहे हैं और दिल्ली की जनता ये सारी चीज़ें समझ गई है।
सर, दिल्ली के पूर्व उप मुख्यमंत्री मनीष Sisodia के लिए जमानत देने से दिल्ली हाई कोर्ट ने इनकार कर दिया, तो वहीं दूसरी तरफ अब आज aam aadmi party सरकार की तरफ से मनीष Sisodia की पत्नी की चिट्ठी को वायरल किया जा रहा है, उसे सोशल मीडिया पर पोस्ट किया जा रहा है कि मुझे फक्र है कि मेरे पति के तेवर नहीं बदले, इतने ज़्यादा उन्हें कष्ट दिए जा रहे हैं। वहीं दिल्ली के मुख्यमंत्री कल arvind kejriwal रो रो कर ये कह रहे थे कि BJP ने फंसा दिया है मनीष Sisodia के लिए।
देखिए, इनके कहने से तो कुछ होगा नहीं, ये न्यायिक प्रक्रिया है। जब तक इनके खिलाफ सबूत इतने नहीं है तो बार बार न्यायालय इसको क्यों रिजेक्ट कर रही है, इनको क्यों बेल नहीं दे रही है। अगर फंसाया गया होता तो जैसा इन्होंने किया, पंजाब में एक पत्रकार को फंसाया, उसी चार घंटे में पत्रकार को कोर्ट ने छोड़ दिया। तो ये जो कह रहे हैं ये झूठी बात है और ये जानते हैं कि बिल्कुल झूठी बात कर रहे हैं। इनको ये भी पता है कि मनीष Sisodia इस पूरे कांड में इन्वॉल्व हैं, खूब पैसा, सरकारी पैसा चुराया है, कॉन्ट्रैक्टर्स से दलाली खाई है और बहुत सारे कॉन्ट्रैक्टर, नौ लोग गिरफ्तार भी हुए हैं, पकड़े भी गए हैं और वो भी लोग ऐसे ही बहाने लगा रहे हैं कि किसी की पत्नी बीमार है, किसी की माँ बीमार है। कल तो एक केस लगाया था इनके साथ जो गिरफ्तार हुए हैं कि उनकी दादी बीमार हो गई है बहुत सीरियसली और उनको ब्रेन में हेमरेज हो गया है, ये है, तो उनको छोड़ दिया जाए। तो कोर्ट ने बोला इनको अभी तो नहीं छोड़ेंगे, इंटरिम बेल उनको दो हफ्ते के लिए, पंद्रह दिन के लिए दी गई है। तो ये जो kejriwal साहब है, इनकी नौटंकी अब ये पकड़ी गई है, कानून के शिकंजे में बहुत अच्छे तरह से आए हैं और इन्होंने जितने भी घपले किए थे वो सब पकड़े जा रहे हैं। Sisodia साहब ने एक्साइज पॉलिसी को टेम्पर करके, बदल के और ठेकेदारों से दलाली खाई, शराब के ठेकेदारी में हाथ काला किया और ऊपर से दिखाते रहे कि हम एजुकेशन में सुधार कर रहे हैं। अरे क्या सुधार किया आपने? कहीं कोई सुधार दिखाई नहीं दे रहा, कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा आपने। हाँ, शराब की लूट दिल्ली में मचा दी और इस लूट की आड़ में सरकारी खजाने की लूट आपने कर ली, जी एस टी उड़ा दिया, एक्साइज का टैक्स उड़ा दिया और जो गवर्नमेंट की कंपनी जो शराब बेचने का जो आउटलेट्स थी उनको बंद करा दिया और प्राइवेट ठेकेदार को मिल मिला के ये सब दे दिया। तो अब ये चीज़ें पकड़ी गई हैं। आपका जो हवाला का ऑपरेशन था वो पकड़ा गया है। आपने जो भी एक्साइज पॉलिसी किसी और सिस्टम में बनाकर प्राइवेट वेंडर से ली थी वो पकड़ा गया है। आपने जितने सिम डिस्ट्रॉय किए, आपने जितने हैंडसेट डिस्ट्रॉय किए वो पकड़े गए हैं और इसमें से कुछ लोग अब अप्रूवर बनने के कगार पे हैं। तो आपकी जितनी कारस्तानियां हैं वो सब सामने आ जाएंगी। आपने मंत्री रहते हुए दिल्ली के लोगों को कैसे ठगा है और आपके जो मुख्यमंत्री रो रो कर जो दिखा रहे हैं और कैसे लोगों को ठग रहे हैं, फिर से ठगने की तैयारी कर रहे हैं, वो सारी चीज़ें सामने आ जाएंगी और ये बहुत दिन चलने वाला नहीं है। आप ये देख लीजिएगा कि इसमें, इस प्रक्रिया में सारी चीज़ें सामने आ जाएंगी और जो जो इन्होंने घपला किया है वो सब पकड़ा भी जाएगा।
सर, वहीं पर दिल्ली के मुख्यमंत्री ये कह रहे हैं कि उन्होंने अच्छे स्कूल दिल्ली में बनाए, इसीलिए BJP ने उन्हें जेल में फंसा दिया। तो वहीं दूसरी तरफ ED की तरफ से कोर्ट में लगातार दलीलें दी जा रही हैं और बड़े खुलासे किए जा रहे हैं कि किस तरीके से छह सौ करोड़ से ज़्यादा जो है वो पैसे जोड़े गए या फिर लोगों से लिए गए मनीष Sisodia के द्वारा। तो इन खुलासों पर क्यों गौर नहीं कर रही और क्यों जवाब नहीं देती aam aadmi party? सिर्फ ये कहती है कि स्कूल बनाए गए इसीलिए जेल में डाल दिया गया मनीष Sisodia को।
देखिए, aam aadmi party का पूरा वजूद ही झूठ पर टिका हुआ है। ये इन्होंने लोगों को झूठ बोला, धोखा दिया और सरकार बनाकर बैठे हैं। इनसे जब भी एक्साइज के बारे में पूछा जाता है तो शिक्षा का रोना रोते हैं। इसके पहले बोला कि चुनाव में सत्येंद्र जैन हमारे प्रभारी थे इसलिए उनको गिरफ्तार कर दिया गया। अरे भाई, आप ये क्यों नहीं देख रहे कि आपके जो मंत्री महोदय थे वो शेल कंपनी चला रहे थे, जो Sisodia साहब हैं ये शराब की दलाली कर रहे थे, जो बाहर के वेंडर्स हैं, आंध्र प्रदेश के जो वेंडर्स हैं उनको ला रहे हैं, उनसे पहले फिक्सिंग की, उसके बाद पॉलिसी चेंज की, एक्साइज पॉलिसी चूँकि ये बदल सकते थे तो इन्होंने बदल लिया, बदल के उन सबको घुसा दिया। और वो कोविड का फेज़ था, उस दरमियान इस चीज़ों को कोई गौर नहीं कर पाया, तो इन्होंने बड़ी सफाई से एक्साइज पॉलिसी चेंज भी कर दिया और सारे वेंडर्स को प्राइवेट आउटलेट्स दे दिए और उस उसकी आड़ में बहुत सारा पैसा घपला कर दिया, एक्साइज टैक्स का घपला कर लिया, जो जी एस टी है उसका घपला कर लिया। तो अब ये बातें धीरे धीरे खुली हैं। जब C B I ने इंक्वायरी की, उसके बाद E D को भेजा, जब दिल्ली सरकार ने, एल जी ने इस पे जांच कराई, तभी इनको पता लग गया था। तो इन्होंने तभी से छाती पीटना शुरू कर दिया कि हमारे मंत्री को फंसाया जा रहा है, कि उन्होंने शिक्षा में सुधार किया है। अरे कौन सा सुधार किया? आप एक चीज़ तो क्लियर बोलो। स्कूल की बिल्डिंग जो बनाई है उसमें भी घपला है। जो शिक्षा के नाम पर आप जो भी चीज़ें कर रहे हैं, जो भी बच्चों को एडमिशन डिनाई कर रहे हैं, उसमें भी घपला है और कोई रिजल्ट में सुधार हुआ नहीं। आपके यहाँ से कोई टॉपर बन के आया नहीं, कोई ऐसा कोई चीज़ पिछले छः साल सात साल में आपने किया नहीं जिसका उल्लेख कहीं आप क्लियर कर सके। बस सिर्फ आप मीडिया को मैनेज करने की कोशिश कर रहे हैं। कुछ मीडिया चैनल्स आपके साथ हो जाते हैं क्योंकि आप एडवर्टाइजमेंट उनको हज़ारों करोड़ का देते हैं और इसलिए आपके खिलाफ ऐसी न्यूज़ें नहीं छपती हैं। ये बात अलग है कि आपका सारा कारनामा दिल्ली के लोग देख रहे हैं। दिल्ली में जो जो आपने प्रॉमिस किए थे वो सब प्रॉमिस आपके झूठे निकल चुके हैं, आपकी कलई खुल चुकी है और दिल्ली की जनता और साथ साथ जो कानूनी कार्रवाई हो रही है उसमें आपको जवाब देना बहुत ही भारी पड़ेगा। और इस तरह से आप अगर करते रहे तो वो दिन दूर नहीं कि मुख्यमंत्री साहब भी तिहाड़ में अपनी कैबिनेट चलाएंगे। इनके दो मंत्री तीन मंत्री पहले से ही अंदर हैं, इनको भी अंदर रहना पड़ेगा। उस छल को बचाने के लिए ऐसी बातें ये झूठी बोल रहे हैं और कुछ नहीं है।
सर, एक तरफ मनीष Sisodia की लगातार मुश्किलें बढ़ रही हैं जिस पर aam aadmi party राजनीति कर रही है, वहीं दूसरी तरफ दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal के शीश महल का मुद्दा अभी शांत नहीं हुआ है कि वहीं दूसरी तरफ राज्यसभा सचिवालय की तरफ से aam aadmi party के राज्यसभा सांसद राघव चड्ढा को भी नोटिस दिए दिया गया है और उनके बंगले का आवंटन जो है वो रद्द करने की बात कही गई है सचिवालय की तरफ से, क्योंकि उनकी योग्यता से बड़ा उन्हें बंगला दे दिया गया था।
देखिए, बंगले की कैटेगरी होती है, ये बात बिल्कुल आपने सही कही। और सबसे पहले हम बंगले की बात करते हैं तो देखेंगे कि जो बंगले की कैटेगरी है वो उनके इंटाइटलमेंट से ज़्यादा बड़ा बंगला उनको दे दिया गया। वो एक राज्यसभा के सांसद ही हैं और उनको बड़ा बंगला नहीं दिया जा सकता। जो बाकी राज्यसभा के सांसदों के लिए बंगला प्रिस्क्राइब्ड है वही उनको मिलना चाहिए था। इन्होंने ये घपला करके उनको बड़ा बंगला दे दिया। तो अब शो कॉज दिया गया है और शो कॉज में कार्रवाई करके इनको वहाँ से हटाकर दूसरा बंगला अलॉट कर दिया जाएगा और कहा जाएगा कि आप जाओ और ये आप देख लेना। अभी ये प्रेडिक्ट कोई भी कर सकता है कि ये उस पर भी खूब बवाल मचाएंगे, ये कहेंगे कि हमारे राघव चड्ढा ने फला फला काम किया इसलिए Modi जी उनको फंसा रहे हैं, केंद्र सरकार फंसा रही है या हटा रही है या प्रताड़ित कर रही है। ऐसे नाटक ये करेंगे जो कि ये पहले भी मनीष Sisodia के केस में, सत्येंद्र जैन के केस में करते रहे हैं, करते आ रहे हैं और दिल्ली की जनता ये सारी चीज़ें समझ गई है। आपने शिक्षा का मॉडल क्या किया? आपने तो शराब का एक ऐसा मॉडल बनाया है जिससे कि आपके दूसरे मंत्रियों को सीख लेनी पड़ेगी कि शराब की दलाली में कैसे पैसे लूटे, कैसे पैसे चुराएं, कैसे घपला करें। ये मॉडल, ये शिक्षा आपने, शिक्षा की आड़ में आपने ये काम किया है, ये मॉडल आपने इवॉल्व किया है, और कैसे किसी पुरानी पॉलिसी को चेंज करके उसमें से पैसे चुराए जाएं, पैसे कमाए जाए, सरकारी खजाने को सेंध लगाई जाए, जी एस टी को गायब किया जाए, एक्साइज को गायब किया जाए और ठेकेदारों से दलाली ली जाए कि आपका एक सौ दस करोड़ माफ़ कर दिया तो आप ऐसा करो इसका बीस परसेंट दे दो, तीस परसेंट दे दो। तो ऐसी हरकतें करें और उसके साथ साथ उसका सबूत कैसे मिटाया जाए, सिम कार्ड को कैसे ख़त्म किया जाए, मोबाइल का हैंडसेट कैसे ख़त्म किया जाए या कंप्यूटर की हार्ड डिस्क को कैसे फॉर्मेट किया जाए। तो ये सारी चीज़ें ये कर चुके हैं, इसमें ये माहिर हैं और परत दर परत इनकी सारी बातें ये खुलकर सामने आ रही हैं। तो वो दिन दूर नहीं कि इनको इसकी बहुत महंगी कीमत चुकानी पड़ेगी और दिल्ली की जनता भी इन सारी चीज़ों को देख चुकी है, समझ चुकी है और उसी हिसाब से अब आगे सरकार जब चुनाव होंगे तो उसी तरह से इनके अगेंस्ट भी वोट दिए जाएंगे।
सर, जो पार्टी लगातार ये बयान देती है कि इनकी पार्टी या सरकार जो है ये aam aadmi party की सरकार है, आज उन्हीं के राज्यसभा सांसद जो हैं वो अपनी योग्यता से बड़े बंगले के लिए कोर्ट भाग रहे हैं, याचिका लगा रहे हैं और ये कह रहे हैं कि नोटिस दिया गया है, मेरी गैर मौजूदगी में नोटिस दिया गया है, या फिर जो केंद्र सरकार है उसके कहने पर यह फैसला लिया गया है।
देखिए, आम आदमी बोलकर इन्होंने दिल्ली की जनता के साथ कितना बड़ा धोखा किया है ये आप देख लीजिए। इन्होंने सबसे पहले मीडिया में आप सैकड़ों बाइट्स इनकी देख सकते हैं जब ये बोल रहे हैं कि हम बंगला नहीं लेंगे, हम गाड़ी नहीं लेंगे, हम एफिडेविट दे रहे हैं कि हमको ये नहीं चाहिए, वो नहीं चाहिए। आज इनका जो ये शीश महल है इसमें हज़ारों सैकड़ों करोड़ का घपला इन्होंने कर दिया और कहाँ के पत्थर लगाए गए हैं, ताइवान से मार्बल ला के लगाया गया है, पर्दे छः छः लाख के लगाए गए हैं। तो ये कौन से आम आदमी है? नाम रहने से, नाम लिखने से क्या ये आम आदमी हो जाएंगे? नाम रहने रखने से क्या आम आदमी हो जाएंगे? ये कोई आम आदमी नहीं है। इन्होंने दिल्ली की जनता के साथ बहुत बड़ा धोखा किया है, बहुत बड़ा फ्रॉड किया है और दिल्ली की जनता को इस तरह से कर दिया है कि ये दिल्ली की जनता के समझ में नहीं आ रहा कि हमने ये किया क्या। और इस तरह से ये सारी चीज़ें इनको इनको सामने आ रही हैं, तो इनको बहुत ही महंगा पड़ेगा और इनको समझाना पड़ेगा कि ऐसा इन्होंने किया क्यों है।
सर, वहीं दूसरी तरफ अगर कोर्ट की तरफ से मनीष Sisodia की मुश्किलें बढ़ रही हैं, सत्येंद्र जैन हो या फिर मनीष Sisodia हो, दोनों को लेकर ही ये बयान क्यों दिया जाता है कि केंद्र सरकार राजनीति कर रही है या फिर जो एजेंसियां हैं वो केंद्र केंद्र सरकार के दबाव में आके काम कर रही हैं, इसीलिए हमारे नेताओं को फंसाया जा रहा है।
देखिए, बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है इनको ऐसा बोलना। सच्चाई ये है कि ये लोग इसमें इन्वॉल्व हैं और इनके खिलाफ बहुत ही कंक्रीट एविडेंस लाया गया है। इसीलिए न्यायालय में जब भी ये गए हैं, न्यायालय ने सारी चीज़ों को देखा है, समझा है और जांच करके एविडेंस को देखते हुए तब जाकर इनकी बेल डिसमिस की है और इनके खिलाफ जो भी सबूत आए हैं इन्वेस्टिगेशन में उन सबको नाप तौल कर ही जज ने हमेशा ऑर्डर किए हैं। तो इस बात को ये बताते नहीं हैं, ये बताते नहीं हैं कि इन्होंने एक सौ तीस चालीस फ़ोन सिम कार्ड लिए हैं, फ़ोन डिस्ट्रॉय किए हैं, ये बात ये बताते नहीं हैं। इस बात को ना एडमिट करते हैं ना खोलते हैं कि इन्होंने जो एक्साइज पॉलिसी है वो किसी प्राइवेट वेंडर के ऑफिस से बन के आई थी, कॉपी होकर आई थी और कॉपी होकर इनके मंत्रालय के हार्ड ड्राइव में डाली गई है और वहाँ से इन्होंने प्रिंट निकाल कर ये पॉलिसी पब्लिश की है। वो सारी चीज़ें E D और C B I पकड़ चुकी है। इनके जो घपले हैं, आप समझो सरकारी कार्रवाई बाहर से कोई प्राइवेट वेंडर कर रहा है, वो टाइप करा के दे रहा है, लिख के दे रहा है, पॉलिसी बनवा कर दे रहा है, तो जाहिर सी बात है कि उन्होंने बाहर मिलकर साठ गांठ करके कॉन्स्पिरेसी करके घपला किया है और जांच एजेंसी ने ये बात पकड़ ली है। तो अब इनके खिलाफ वो सारे सबूत लाए गए। ये बात अलग है, इनको अंदाज़ा नहीं था कि ऐसा होगा। C B I ने इनकी हार्ड डिस्क को रिट्रीव कर लिया, इनका जो डेटा इन्होंने जो फॉर्मेट किया था वो डेटा भी वापस ले आई C B I. तो इस तरह से अब जो शिकंजा इनके खिलाफ कसा है उस बात को ये छुपाते हैं, मिसलीड करते हैं, गायब कर देते हैं। सच्चाई ये है कि इनके जो मंत्री महोदय थे वो दलाली का काम कर रहे थे, एक्साइज पॉलिसी में घपला करके सरकारी खजाने को चूना लगाकर वो बहुत बड़ा घपला कर रहे थे और लोगों से दलाली खा रहे थे। वो सारी चीज़ें बिट बाय बिट स्टैब्लिश हो गई हैं, एविडेंस में आ गई हैं, न्यायालय के सामने ला कर दे दिया गया है, इसलिए न्यायालय इनको कोई बेल नहीं दे रही है। और ये जो कहते हैं कि सेंट्रल एजेंसीज इनके दबाव में है या इनके इशारे पे काम कर रही हैं, चलो आप मान लेते हैं इशारे पे काम कर रही है, तो न्यायालय ने क्या कर दिया? न्यायालय तो हमारे यहाँ स्वतंत्र है, इंडिपेंडेंट है, जुडिशियल ऑर्डर से एकदम इंडिपेंडेंट होते हैं। जो मटेरियल ऑन रिकॉर्ड लाया गया है उसको देख के जुडिशियल ऑर्डर किया जाता है। तो वैसी दशा में जो आप ये बातें बोल रहे हैं, ये बातें कहीं भी स्टैंड नहीं करती हैं, एकदम झूठी हैं, फरेबी बातें हैं। और दिल्ली की जनता को सजग हो जाना चाहिए कि हमने कैसे लोगों को वोट दिया, ये कैसे लोग हैं, बोलते कुछ है करते कुछ है, इनकी ज़ुबान पर कुछ है, दिल में कुछ है और पेट में कुछ और निकलता है। तो ऐसे लोगों से बहुत ही जल्दी छुटकारा दिल्ली की जनता को लेना चाहिए।